Moto g34 ये एक ऐसा स्मार्टफोन है और ये एक 5G smartphone है। 11 से बारह हजार के प्राइस रेंज में ये एक ऐसा स्मार्टफोन निकाल के आता है जो ये चीज दे पाता है वो किसी और फोन के अंदर देखने को नहीं मिलता है। तो सारी चीज हम बात करेंगे और सेवन डेज यहाँ पर चलाते हुए हो गया है, क्या क्या इसके अंदर देखने को मिलता है, क्या चीजें है, वो सारी चीज हम होनिश तरीके से Review करने वाले हैं। सो विदाउट टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले इसके डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से बात करें तो, तो बैक में आपको यहाँ पर प्लास्टिक देखने को मिलेगा जो कि एक मैट फिनिश है, तो आपको इजीली ऐसे नॉर्मली आपको स्क्रैच वगैरह और यहाँ पर दाग वगैरह जो फिंगर का होता है वो देखने को नहीं मिलेगा। तो मैट फिनिश की वजह से बहुत ही अच्छा है। लेकिन हाँ, इसमें मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, अगर आप इस फोन को परचेस कर रहे हैं तो एक ग्रीन कलर का आता है जो कि वीगन लेदर के साथ आता है, वो और भी ज़्यादा इसे प्रीमियम लगता है। ये प्लास्टिक के साथ आता है और वो वीगन लेदर के साथ आता है, तो वो ज़्यादा आपको यहाँ पर प्रीमियम फील कराएगा। फ्रेम की बात करें तो ये भी प्लास्टिक है, लेकिन हाँ अगर आप हाथ में लेते हैं तो ऐसा चुभता नहीं है क्योंकि इसका जो कॉर्नर है ये यहाँ पर कर्व हो चुका है, जिसकी वजह से हाथ में अच्छे तरीके से फिट आता है। और इसकी जो साइज़ है वो भी ज़्यादा नहीं है, जिसकी वजह से आपको हाथ में बल्कि लगता है या फिर आप एक हाथ से यूज़ नहीं कर पाएंगे। ईजिली आप वन हैंड से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर आपको यहाँ पर पंच होल डिस्प्ले मिलता है, जिसकी वजह से लुक वगैरह वो और भी अच्छा हो जाता है। बाय the way इसके अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर मिलता है, जो कि ये इस प्राइस रेंज में देना बहुत ही टफ चीज़ है, जो कि बहुत ही कम स्मार्टफोन दे पाते हैं। और शायद से ये पहली मरतबा ये इस प्राइस रेंज में ये स्टीरियो स्पीकर दिया है। और साथ में डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल इसकी अगर साउंड क्वालिटी की बात करें तो बहुत ही बेस्ट निकल के आता है, जो कि आपको लगेगा ही नहीं। अगर आप कोई म्यूजिक या अगर सॉन्ग वगैरह सुन रहे हैं, किसी भी म्यूजिक किसी भी तरीके से, अगर आप फुल साउंड भी करते हैं तो आपको ऐसा फील नहीं होगा कि हम 10 से बारह हज़ार के फ़ोन में हम ये म्यूजिक या फिर सॉन्ग सुन रहे हैं। लगेगा कि 20 से पच्चीस हज़ार के फ़ोन में स्टूडियो स्पीकर मिलता है जो डॉल्बी एटमॉस के साथ, वैसा आपको फील आने वाला है। तो कहीं से भी आपको साउंड में ऐसे कमजोर देखने को नहीं मिलेगा। और साथ में इसके अंदर three point five M M का जैक भी मिलता है और नॉइस कैंसलेशन का माइक भी ऊपर की ओर देखने को मिलता है। तो ओवरऑल देखें तो यहाँ पर सारी चीजें आपको बैलेंस मिलता है। सो अब बढ़ते हैं इसके डिस्प्ले की ओर, जो कि बहुत ही ज्यादा इसके अंदर लोगों की कंफ्यूजन है, क्योंकि इसके अंदर आपको एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि इस प्राइस रेंज में नॉर्मली लोग full H D plus display देते हैं, लेकिन ये एच डी प्लस डिस्प्ले देता है। शायद अगर इसको फुल एच डी कर देता तो one of the best smartphone होता है हर एक चीज में। थोड़ा सा यहाँ पर लोगों का कंफ्यूजन रहता है एच डी प्लस में, तो मैं ये थोड़ी सी क्लियर करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि ये सेवन ट्वेंटी पी डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर एच डी प्लस डिस्प्ले होता है। लेकिन अगर आप कंटेंट वॉच करते हैं तो टेन एटी पी का जो यहाँ पर रेजोल्यूशन होता है वो वीडियो प्ले कर सकता है। और साथ में ऐसा कुछ नहीं है कि फ्रेम, फ्रेम स्केप देखने को मिल रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन आप कंटेंट वॉच करते हैं तो कलर में भी ऐसा नहीं मिलता है कि आप ज़्यादा कमज़ोर फील कर रहे हैं या फिर ऐसा डिटेल में ज़्यादा कम है। हाँ, अगर आप फुल एच डी प्लस वाला से कंपेयर करते हैं और साइड बाय साइड देखते हैं तब जाकर के आपको थोड़ा बहुत ज़्यादा फर्क देखने को मिल सकता है। लेकिन ऐसे आपको नॉर्मल कंटेंट वाचिंग में ज़्यादा फील नहीं कराएगा कि एच डी प्लस डिस्प्ले है। तो ऐसा आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा कम रेजोल्यूशन मिलता है, इनफ है इतना। हाँ, लेकिन अगर आपको पूरे तरीके से डिस्प्ले ही चाहिए क्योंकि आपको कंटेंट वाचिंग ज़्यादा करते हैं तो फिर आपको डिसअपॉइंटमेंट कर सकता है। अब बढ़ते हैं इसकी परफॉर्मेंस की ओर, जो कि यहाँ पर इसका ज़्यादा हाईलाइटिंग पार्ट यही है, जो कि स्नैपड्रैगन का 695 प्रोसेसर आता है, जो कि ये फ़ोन के साथ ये प्रोसेसर पहली मरतबा आया है और इस प्राइस रेंज के साथ, जो कि 10 के बारह हज़ार में इस प्रोसेसर को देना हर कंपनी के बस की बात नहीं है। शायद अब देने लगे मोटोरोला को देख करके, वरना इस प्रोसेसर को 20 से तीस हज़ार में बेचा गया है। तो 2023 में वीवो वी ट्वेंटी नाइन ई जो लॉन्च हुआ था, जो कि तीस हज़ार का फ़ोन था, उसमें यही देखने को मिलता था। ऐसे हालांकि वीवो का मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन उसके अंदर ये प्रोसेसर देखने को मिला था और ये अब दे रहा है 10 से बारह हज़ार के बीच में, तो सोचने वाली बात है। तो ओवरऑल अगर हम देखें इसकी परफॉर्मेंस की तो बहुत ही अच्छा है और इस प्रोसेसर को ऑप्टिमाइज भी अच्छे तरीके से किया गया है। सो अगर आप फिंगर को इस तरीके से आप टच करते हैं तो थोड़ा सा यहाँ पर वाइब्रेट मिलता है, हैप्टिक का फील आता है, थोड़ा सा ऐसा स्ट्रॉन्ग देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ, और बहुत जगह पर इम्प्लीमेंट किया है। जैसे कि यहाँ पर अगर आप ऐप क्लोज करने के लिए करते हैं वहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा, और साथ में अगर कैमरा को ओपन करते हैं और यहाँ से आप वीडियोस या फिर फोटोज़ या फिर किसी तरीके से स्लाइड करते हैं तो उसके अंदर भी हैप्टिक्स देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है लेकिन हैप्टिक्स दिया है तो बहुत ही अच्छा फील आता है। तो इस ऐसे इसी जगह पर यहाँ हैप्टिक्स फिट किया है और साथ में अगर आप ऐप ड्रॉ को ऑन करते हैं जैसे इस तरीके से तो हैप्टिक मिलता है, लेकिन हाँ लास्ट में इस तरीके से आपको नहीं मिलता है, ये चीज़ है। तो यहाँ पर टाइपिंग में अगर बात करें तो टाइपिंग में भी हैप्टिक्स मिलता है, लेकिन थोड़ा सा वही खट-खट सा जो होता है बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेट करता है, वो यहाँ पर देखने को मिलता है, वो ज़्यादा स्मूथ नहीं है। तो हाँ, लेकिन हैप्टिक्स देने की कोशिश किया है। सो इस प्राइस रेंज में इसे बेटर ही कहा जाएगा। सो अब बढ़ते हैं इसके कैमरे की ओर। तो इसके अंदर आपको 15 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिलेगा, 2 मेगापिक्सल का यहाँ पर लेंस मिलेगा, उसका कोई काम नहीं है, 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। सो बैक कैमरे की बात करें तो फोटोज वगैरह अच्छे निकाल देते हैं, डिटेल उतना नहीं है, लेकिन हाँ फोटोज ऐसे आते हैं कि रेडी ऑन सोशल मीडिया पर आप पोस्ट कर सकते हैं, ऐसे फोटोज निकाल के देता है, आपको दोबारा उसे किसी भी एप्लीकेशन से एडिट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको यहाँ पर कलर एक्यूरेसी सारी चीज़ें आपको बैलेंस करके देता है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो यहाँ पर फोटोज, पोर्ट्रेट वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर कलरफुल निकालता है, जो कि आपको बिल्कुल डेफिनेटली आपको फोटोज पसंद आने वाले हैं। तो इसके अंदर आपको डिटेलिंग उतना ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हैं। और फ्रंट कैमरे से बात करें तो वहां पर भी आपको फोटोज अच्छे देखने को मिलते हैं, अच्छे डिटेल नहीं है, लेकिन हाँ कलर एक्यूरेसी अच्छी है। तो अब बढ़ते हैं इसकी वीडियोज की ओर। सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है कि इस प्राइस रेंज में कोई भी E I S, O I S, O I S की तो बात ही नहीं है, ई I S भी नहीं देता है।
लेकिन ये फ़ोन बैक कैमरे में भी ई देता है और फ्रंट कैमरे में भी ई देता है। तो आप फ्रंट कैमरे से वीडियो शूट करना चाहते हैं फिर भी स्टेबलाइजेशन ऑन कर सकते हैं और बैक कैमरे से वीडियो शूट करते हैं फिर भी स्टेबलाइजेशन ऑन कर सकते हैं।
शूट हो रही है इसके बैक कैमरे से वीडियो शूट हो रही है और इसके इंटरनल माइक से वॉइस भी रिकॉर्ड हो रही है। तो यहाँ पर आप हाईलाइट को देख सकते हैं किस तरीके से मैनेज कर रहा है। जस्ट इस साइड मेरे सन का लाइट आ रहा है और जस्ट ये अपोजिट हो गया और जस्ट ये राइट साइड हो गया। तो इस तरीके से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसके किस तरीके से क्वालिटी देखने को मिलती है।
तो 10 से बारह हज़ार के रेंज में देखा जाए तो इस हिसाब से स्टेबलाइजेशन इनफ मिलता है, जो कि और फ़ोन में नहीं मिलता है। तो इतना काफ़ी है स्टेबलाइज, जो कि अच्छे तरीके से स्टेबलाइज कर देता है। तो वहीं पर थोड़ी सी दिक्कत है वीडियो में कि जो ब्राइटनेस रहता है वो फ्लक्चुएट होते रहता है, तो ये चीज़ मेंटेन करना पड़ेगा। तो अगर आप वीडियो शूट कर रहे हैं तो वही आपको अपर्चर को लॉक करना होगा। अगर आप लॉक कर लेते हैं तो फिर वहाँ पर ब्राइटनेस फ्लक्चुएट नहीं होगा। तो इस हिसाब से आप वीडियोज रिकॉर्ड कर सकते हैं अच्छे क्वालिटी में। सो अब बात करते हैं इसकी बैटरीज एंड चार्जर की। तो यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है और यहाँ पर आपको 20 वाट का चार्जर देखने को मिलता है, लेकिन फ़ोन जो है वो 18 वाट का चार्जिंग सपोर्ट करता है। तो इवन आप पौने दो घंटा यानी डेढ़ घंटा से एक घंटा पचास मिनट पैंतालीस मिनट तक यहाँ पर फ़ोन चार्ज हो जाएगा, यानी दो घंटे के अंदर आराम से चार्ज हो जाएगा। और इसके बैटरी बैकअप की बात करें तो एक दिन आराम से निकल के दे देगा, साढ़े सात घंटा आठ घंटा यहाँ पर स्क्रीन ऑन टाइम निकाल देता है। तो अब बात करते हैं कि ये फ़ोन किसको लेना चाहिए। तो अगर आपको ज़्यादा डिस्प्ले से आपको ज़्यादा शिकायत नहीं है कि आपको रेजोल्यूशन कम मिल रहा है या फिर आप कंटेंट ज़्यादा वॉच करते हैं, रेजोल्यूशन आपको दिल भरने भर नहीं मिल पा रहा है, तो इस हिसाब से स्किप कर सकते हैं। वरना अगर आप डिस्प्ले को कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं कि उतना ज़्यादा कंटेंट वॉच नहीं करते हैं और करते भी है तो उतना रेजोल्यूशन से आपको फ़र्क नहीं पड़ता है, तो आपके लिए बेस्ट स्मार्टफोन साबित हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर आपको जो बिल्ड क्वालिटी है सारी चीज़ें आपको बेस्ट देखने को मिलता है। स्टूडियो स्पीकर है, प्रोसेसर अच्छा है, कैमरा यहाँ पर डिसेंट देखने को मिलता है, जो कि इस प्राइस रेंज में इतना अच्छा यहाँ पर कैमरा देखने को मिलता भी नहीं है, तो ज़्यादा अच्छा भी नहीं है, डिसेंट है। तो इस हिसाब से इस फ़ोन की तरफ जा सकते हैं, फुल रिकमेंड रहेगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आएगी तो जरूर से कर दीजिएगा लाइक एंड चैनल पर नए होंगे तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।